दोस्तों यदि आप स्वस्त जीवन जीना चाहते हैं तो हजारों गुरों से भरपूर इस दिव्य उसिधी के बारे में जरूर जाने और यदि आप गंबीर बिमारियों से भी परिशान चल रहे हैं तो इस उसिधी के सेवन से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे स्वस्त व्यक्ति को भी इसका जरूर सेवन करना चाहिए ताकि आप गंबीर बिमारियों का शिकार ना हो पाएं तो फ्रेंट्स आपसे एक रिक्वेश्ट है कि आप इस वीडियो को जरूर देखें अंड तक ये आपके बहुत ही काम का वीडियो हने वाला है तो आज हम आवल सेवन नहीं करना चाहिए ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है तो सबसे पहले बात करते हैं कि आवला के सेवन से किन-किन विमारी उसे मुक्ति मिलती है दोस्तों आपने देखा होगा कि आज की जनरेशन में ज्यादातर लोगों को कोलेश्टरॉल और बीपी यूगर को भी सरी पे बैलेंस करता है पेट के सभी विकारों को जड़ से खत्म करने का काम करता है यदि आपके पेट में या मुँ में चाले या अलसर का प्रॉब्लम है तो उसे भी खत्म करने का काम करता है यदि आपको पेशाप करने में जलन हो रही है तो पेशाप से र प्रॉब्लम है तो यह आवले के जो बीज होते हैं यह ब्रामबाण होसदी है आवले के बीज को यह आप सुखा कर इसका पाउडर बना लेते हैं और एक चमच पाउडर को खाली पेट सुबह गरम पानी के साथ पिएंगे तो लिक्योरिया की समस्या भी जड़ से खत्म हो जा करण से भी आखों में तकलीब होती है तो आवले के सेवन से आखों की सारी समस्या दूर हो जाती है ओले के मौजूद एंटी ऑक्सिदन के कारण आपके चहरे के दाग धब्बे सारे दूर हो जाते हैं आप चहरे पर आफाले का पेश्ट लगाएंगे तो चहरे eyes और खुब लेकिन जो लोग पहले से ही blood disorder से जूज रहे हैं उन्हें डॉक्टर की सला से ही आवले का सेवन करना चाहिए आवले में हजारों गुण पाये जाते हैं इसके गुणों के बारे में जितना भी बोला जाए उतना कम है आवले को vitamin C का सबसे अच्छा source माना जाता है जो सरीर को ना सिर्फ स्वस्त रखता है बलकि कई तरह की गंबीर बिमारियों से भी बचाता है आवले में vitamin A, B complex, potassium, calcium, magnesium, iron, carbohydrate और fiber भरपूर मात्रा में पाये जाता है तो हमें आवले का किसी ना किसी रूप में जरूर यूज़ करना चाहिए चाहे तो आवले का powder, jam, juice, या मुरबा, अचार या चटनी का सेवन करें प्रति दिन एक ही आवला सरीर में जाना चाहिए जया ज़्यादा से ज़्यादा दो आवला ले सकते हैं उससे ज़्यादा नहीं क्योंकि आप भी इस चीज़ को जानते हैं कि किसी भी चीज़ की अती सही नहीं होती चाहे वो पानी हो चाहे भोजन हो इसी तरीके से आवले क को भी जादा नहीं खाना चाहिए आवले की सेवन करने से प्रतिरोधक छमता बढ़ती है यह सरीर से विशहले तत्मों को बाहर निकालता है और बैक्टीरिया से लड़ने की ताकत देता है अब हम बात करेंगे कि आवले का कब सेवन करना चाहिए तो दोस्तों सुबह खाली प सेवन करने से पाचन क्रिया में सुधार होता है और कब जे एसीडिटी की समस्या से राहत मिलती है और रात को आवले के सेवन करने से बचें जैसे कि आप रात को सोते समय गरम पानी के साथ आवले का पाउडर ले सकते हैं तो फायदा होगा कि विटामिन C होता है आवले में रहती है उन्हें आवले के सेवन करने से परहेज करना चाहिए आवले में मौझूद विटामिन सी की अधिकता हाइपर एसीडिटी वाले लोगों की दिक्कते बढ़ा सकते हैं जिनकी सरजरी हुई है उन्हें भी आवले से परहेज करना चाहिए या जिनकी होने वाली है सरजर उन्हें भी एक दो सत्ता पहले से ही आवले का सेवन करने से बचना चाहिए इस फल का अधिक मात्रा में सेवन करने से ब्लेडिंग का खत्रा बढ़ जाता है हाइपर टेंशन और किड्नी की समस्या से परिषान लोगों को भी आवले का सेवन नहीं करना चाहिए इसका सेवन करने से सरीर में सोडियम का इस तर बढ़ जाता है जिससे किड़नी अपना काम तरीके से नहीं करती है यदि आप डाइबेटीज या हाई ब्लड प्रिशर की दवा ले रहे हैं तो आप डॉक्टर की सलाह से ही आवले का सेवन करें क्योंकि शुगर लेबल और ब्लड प्रिशर को कंट्रोल करने का काम करता है आवला यदि आप खून पतला करने की दवाई ले रहे हैं तब भी आवले का सेवन ना करें यदि आप प्रेगनेंट हैं तब भी आवले का सेवन करने से बचें यदि दोस्तों आप कच्चे आवले का उपयोग करना चाहते हैं तो कच्चे आवले को खाली पेट नमक के साथ खा सकते हैं खाने में अच्छा लगेगा लेकिन यदि आप शुगर पेशेंट हैं तो मीठी चीजों को वाइट करें जैसे की मुरब्बा मीठा होता है आप कई तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं सालवर के लिए अभी ठंड का सीजन है तो ठंड में बहुत ही सानी से मिल जाता है और सस्ता आवला तो आज आपने जाना कि आवले में हजारों गुड़ पाये जाते हैं जिससे आप कई भेंकर से भेंकर बिमारी से भी छुटकारा पा सकते हैं और मैं आपके लिए इस तरीके की यूसफुल वीडियो लाती रहती हूँ तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं ओके फ्रेंट्स जब तक के लिए टेक केर बाबाए